नवस्कार, हेटलाइंस बिहार देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ प्रियांक सौरब नेता परतिपक्स तेज़त्वी यादव को एक बार फिर से बड़ा जटका लगा अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या हुआ दरसल तेज़त्वी यादव जब से चुनाव खत्म हुआ है चुनाव में हार मिली है लेकिन वो जब से सक्रिये दुबारा सक्रिये हुए है नय साल में जब पठना उनकी वापसी हुई तो उन्होंने एक ऐलान किया कि वो धन्यवाद यातरा निकालेंगे करीब एक महिना पहले भी उन्होंने इस बात का जिक्र किया था कि वो खरमास के बाद विहार में धन्यवाद यातरा निकालेंगे तमाम शेत्रों में जाएंगे इसके लिए लगातार वो बैठक भी कर रहे थे खरमास के बाद भी अपने तमाम परत्यासियों के साथ उन्होंने बैठक भुलाई थी उसमें तमाम विधायक जो उनके परत्यासि विधायस समाह में थे वो सब और पार्टी के तमाम पड़ते जो पदाधिकाली थे उनके साथ नो ने मंत्रना भी किया था रन्निती भी तयार कर ली थी कि कैसे कैसे वो धन्यवाद निकालेंगे धन्यवाद यातरा करेंगे और साथी साथ 30 जन्वरी को मानव श्रिंखला का निर्मान करेंगे बिहार में जिस तरीके से क्राइम बढ़ा है या फिर लॉइन और को लेकर बार बार सरकार निशाने पर आती है तो इस सब को लेकर मानव श्रिंखला का निर्मान करने का एलान तेजस्वी यादम ने पहले कर दिया था लेकिन जो धन्यवाद यात्रा निकालने वाले थे उस पर अब ग्रहन लगता दिख रहा है दरसल कुछ दिन पहले ही तेजस्वी यादम ने बैठक बुलाई थी और इस बैठक के ठीक एक दिर बाद अचानक लालू प्रसाद यादम की तब्यत बहुत ज्यादा बिगर गई तेजस्वी यादम बिहार में धन्यवाद यात्रा की तयारी कर रहे थे अपने निताओं के साथ बैठक कर रहे थे प्लानिंग कर रहे थी कि कैसे क्या कुछ करना है वही राजत सुप्रीमो लालो प्रसाद यादव की तद्यत बहुत ही ज़्यादा बिगर गई और अब तेजस्वी यादव दिल्ली के एम्स में है अपने पिता का इलाज करवा रहे हैं वहीं पर मौझूद है तो अब क्या ऐसा संभब है कि अब तेजस्वी यादव फिलाल धन्यवाद यात्रा निकाल पाएंगे क्योंकि जब से उन्होंने यह प्लान किया था जब से इसको लेकर लगातार बैठके तो जारी थी लेकिन अब एक तरफ राज़त सुप्रीमों और तेजस्वी यादव के पिता लाल प्रसाद यादव की तवियत बहुत ज़्यादा बिगर गई है तो ऐसे भी उन्हें अब दिल्ली में रहना पड़ रहा है तो फिलहाल ऐसी संभावना कम ही दिख रही है कि तेजस्वी बिहार अभी लोटेंगे और वो धन्यवाद यातरा पर निकलेंगे कई तरह के कार्च करम आयोजित होने थे लेकिन उससा अभी कार्च करम को फिलहाल रोक लगा दिया गया है राजत में छोटे बोटे कार्जक्रम फिलाल हो रहे हैं लेकिन जो बड़े कार्जक्रम की प्लानिंग चल रही थी ऐसा नहीं लगता कि अब वो फिलाल हो पाएगा तेजस्त्री यादव पटना कब लोटेंगे ये देखने वाली बात होगी कि लालो प्रसाद यादव की तब्यत बहुत ज़्यादा खराब है बीते दिनों की तब्यत बहुत ही ज़्यादा बिगर गई जिसके बाद उन्हें रिम्स ने दिल्ली के एम्स में रेफर कर दिया अब दिल्ली के एमस में लालु प्रसाद मौजूद हैं वहाँ पर राजत के कई बड़े नेता मौजूद हैं राबरी देवी भी हैं तेजस्त्वी यादब भी हैं तो तेजस्त्वी यादब फिलाल पतना लोटेंगे ऐसी संभावना कम है और धन्यवाद यात्रा का क्या तवाम अपडेट स्रेडलाइन्स भी हर आप तक पहुचा रहा है अगर आप तक हमाचेनल को सब्सक्राइब ने किया है तो जब सब्सक्राइब करें नहीं किया है